Praise the Lord, जय मसीह की। स्वागत है आपका एक और बार सवाल आपके जवाब Bible के प्रोग्राम में। मैंने हमेशा कहा है और आज फिर से कहूंगा, सवाल मनुष्य के होंगे लेकिन जवाब परमेश्वर के वचन में पहले से ही है। कभी नोटिस किया आपने, चाहे जो सवाल पूछ लो, जवाब पवित्र शास्त्र Bible देती है। You know, कई बार लोगों की गलतफहमियां होती हैं और ऐसी गलतफहमियों का जवाब आज देने के लिए हमारे बीच में है pastor Rahul Kuchekar. Thank you very much for being with us.
Thank you so much, thank you.
और ये बात बड़े आनंद की है। मैं कहूँ, ऐसे सवालों के लिए लोग उलझाए जाते हैं, फंसाए जाते हैं और जवाब नहीं देते और वो अपने विश्वास में कमजोर पड़ जाते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
आज आपके द्वारा इन सवालों का जवाब जब लोग प्राप्त कर रहे हैं तो वो उलझन उलझन से सुलझन में पड़ गए हैं, क्योंकि अब उनके पास उलझन नहीं सुलझन है।
जी जी, ये मेरे लिए बरकत की बात है।
आमीन, प्रेज़ the Lord. ये सही कहा आपने, ये नहीं कि मेरे पास ज्ञान है, ये कि बरकत हुई खुदा की कि बुद्धि उसने दे दी है।
जी जी बिल्कुल, और मुझे मौका मिला दूसरों तक पहुंचाने का।
आमीन, आमीन। That's a beautiful thing. प्रभु आशीष करे इस समय के लिए। ये थोड़ा सा समय जब हम बात करेंगे, गहराई से सुन लीजिए। मैं रेकमेंड नहीं करूंगा, प्रभु में उसके दास होने के नाते आज्ञा समझ लीजिए मेरी, पवित्र शास्त्र Bible आपके हाथ में होना चाहिए, तभी आप इस बात को बड़ी अच्छी रीति से समझ पाएंगे। This is not recommendation, but this is what not even suggestion, but it is commandment कि आइए पढ़िए परमेश्वर के वचन से। ये आ, मैं कहूँ न्यूमेरिकल मिस्टेक्स में लोग फंसाते हैं कई, खासतौर से जो वचन को नहीं जानते मुस्लिम लोग न्यूमेरिकल मिस्टेक्स कहते हैं कि Bible का एरर है।
हम्म जी जी जी
एरर उसके लिए है जो समझता नहीं है,
जी, जो समझना नहीं चाहता।
ठीक कहा, जो समझना नहीं चाहता या जो किसी भी बात को पकड़ कर बिना सोचे समझे कुछ भी बोलना शुरू कर दिया जल्दबाजी में।
जी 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 जी
जल्दबाजी में शैतान भी हमेशा रहा करता था।
एग्जैक्टली।
तो ऐसे लोगों को मैं ये तो नहीं कह सकता कि शैतान है, इसका न्याय परमेश्वर करे, पर जल्दबाजी में किए गए काम ना समझी से जो समझना नहीं चाहते गड़बड़ कर पैदा कर देते हैं।
जी जी
आइए एक बात को देखेंगे। ये है दूसरा राजा पुस्तक, page number four eight nine, B S I Bible मेरे पास है हिंदी की। इसमें दूसरे राजाओं की पच्चीसवें अध्याय में आखिरी अध्याय है और यहाँ पर सत्ताईस वचन में लिखा है, फिर यहूदा के राजा योयाकीम की कैद के सैंतीसवें वर्ष में, अर्थात जिस वर्ष बेबीलोन के राजा एवलमर्दोक राजगद्दी पर विराजमान हुआ, उसी के बारहवें महीने के सत्ताईसवें दिन को उसने यहूदा के राजा योयाकीन योयाकीन को बंदी गृह से निकालकर बड़ा पद दिया।
जी।
जैसा कि यहाँ पे लिखा है, राजगद्दी पर विराजमान हुआ, उसी के बारहवें महीने के सत्ताईसवें दिन को यहूद उसने यहूदा के राजा योयाकीन को बंदीगृह से निकालकर बड़ा पद दिया। ये जो सत्ताईसवां है, अगर दूसरी भाग में देखें जो यिर्मयाह की पुस्तक है, जो exactly cross reference cross reference उसको कहते हैं जो एक जगह जो पद पाया जाता है वही पद दूसरी जगह पाए, आपकी जानकारी के लिए।
हम्म जी, जिसका क्रॉस रेफरेंस है दूसरी जगह भी पाया जाता है। जी
ये खासतौर से Bible के स्कॉलर्स की बात है, बहुत गहरी डॉक्ट्रिन्स में इन शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आपके लिए ये सीखना ज़रूरी है। और ऐसी बातों के लिए खुदा का फजल मैं कहूँगा कि आज ऐसे प्रोग्राम्स हैं हमारे पास, कुछ और लोग भी इस प्रोग्राम इस तरह के प्रोग्राम्स कर रहे हैं, Visionary Radio टीवी तो खासतौर से इसके लिए जो है इन्हीं बातों को प्रकट करने के लिए, स्पष्ट करने के लिए, ताकि हमारी आंखें खुल जाएं, हम भरमाए ना जाएं, क्योंकि अंत के दिन है।
जी जी जी
यहाँ लिखा है, यही यिर्मयाह की पुस्तक आखिरी अध्याय बावन अध्याय और उसके इकतीस पद में, फिर यहूदा के राजा योयाकीन की बंधुआई के सैंतीसवें वर्ष के, अर्थात जिस वर्ष बेबीलोन का राजा एबिल मर्दोक राजगद्दी पर विराजमान हुआ, उसी के बारहवें महीने के पच्चीसवें दिन, यहाँ पच्चीस आया है और वहां सत्ताईस आया है।
हम्म सत्ताईस है।
ये बात जो है लोग उलझा देते हैं और आपको और मुझे क्या लगेगा, हाँ यार बात तो सही है, बात तो सही है, Bible में गलती है, कॉन्ट्रडिक्शन है, ये बात ऐसे कैसे हो सकती है।
जी, Bible में कॉन्ट्रडिक्शन है। जी जी
Bible the book of truth, जो सच्चाई की पुस्तक है, जो पवित्र पुस्तक है, उसके अंदर ऐसी गलती कैसे हो सकती है।
जी जी जी
और फिर वो आपसे कहेंगे कि आपकी Bible जो है पाक नहीं है,
जी, आपकी Bible बदल दी गई।
बदल दी गई।
मुसलमान अक्सर कहते हैं कि आपने अपनी Bible को चेंज कर दिया।
हाँ जी हाँ, ये ये रोड पर ये बात करते हैं।
जी
जब मैं लिटरेचर बांटता था मुझसे ये बोलते थे, बोले हम नहीं मानते।
जी जी
अरे भाई तुम मानो ना मानो हमें क्या फर्क पड़ता है, लेकिन उनका सवाल आपके जहन में रुक जाता है।
जी जी
आप क्या जवाब देंगे? मैं ये सवाल पूछूंगा आपसे, क्योंकि आप मुस्लिम्स को जानते हैं, आप उनके बीच में सच्चाई को यानी कि पाक कलाम को जो कि Bible है उनके जीवन में बांटते हैं और बहुतों की जिंदगी बदली है।
जी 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 जी
यहां पर इस सवाल का आप कैसे जवाब देते हैं?
जी मैं बताना चाहता हूं, पहली बात कि Bible के अंदर कोई भी कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है।
जी
Bible अपने आप में मुकम्मल और मुकद्दस किताब है, क्योंकि ये पर, परमेश्वर की आत्मा के द्वारा लिखी गई किताब है।
सही बात है,
और परमेश्वर की किताब को, परमेश्वर की Bible को पवित्र आत्मा से जिसने लिखा है, परिपूर्ण हो करके उसको पवित्र आत्मा ही सिखा सकता है, कोई और दोबारा नहीं सिखा सकता।
सही कहा, बिल्कुल सही,
सिर्फ परमेश्वर का आत्मा ही है जो सिखा सकता है।
क्योंकि लिखा उसी ने।
Exactly exactly. जो हमारे मुसलमान भाई हैं वो Bible को पढ़ते तो हैं, लेकिन आत्मा और सच्चाई से परमेश्वर से दुआ करके नहीं पढ़ते।
सही। और वो इसलिए सीख पढ़ते हैं क्योंकि किसी ने सिर्फ उनको वो रेफरेंस दे दिया है और वो रेफरेंस पर उनको ये बोलने के लिए कि देखो यहाँ ये गलत लिखा है, बाकी वो नहीं पढ़ते।
एग्जैक्टली. जी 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 और वो इसलिए पढ़ते हैं ताकि वो क्रिश्चियंस के ऊपर आकर के इल्जाम लगा सके उनको बता सके भैया तुम्हारी Bible में तो एरर है, तुम्हारी Bible में मिस्टेक है, तुम्हारी Bible में कॉन्ट्रडिक्शन है, एक काम करो तुम ईसाइयत को छोड़ो, मसीहत को छोड़ो और आ करके इस्लाम कबूल कर लो।
जी हम्म ठीक कहा। और जो साधारण व्यक्ति वो आसानी से फंस जाता है।
वो फंस जाता है, वो इस्लाम कबूल कर लेता है क्योंकि उसके पास सवाल का जवाब नहीं होता। क्योंकि उसके पास सवाल का जवाब नहीं होता, उसको लगता है कि भैया Bible गलत है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं Bible गलत नहीं है। Bible के अंदर एक भी कॉन्ट्रडिक्शन, Bible के अंदर एक भी एरर, Bible के अंदर एक भी न्यूमेरिकल मिस्टेक नहीं है। आज हम खुदा के कलाम से देखेंगे और इसको समझाएगा खुदा का आत्मा।
आमेन। सबसे बेहतर वही है टीचर।
जी जी खुदा के कलाम में हम देखेंगे यिर्मयाह की पुस्तक उसका बावन अध्याय उसकी इकतीस आयत को जरा निकाल के पढ़ दीजिए प्लीज।
जी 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 हाँ, यही लिखा है। लिखा है, फिर यहूदा के राजा
फिर यहूदा के राजा योयाकीम
योयाकीन की बंधुआई के सैंतीसवें वर्ष में,
की बंधुआई के सैंतीस वर्ष में, अर्थात जिस वर्ष बेबीलोन का राजा अबिल मर्दोक
अर्थात जिस वर्ष बेबीलोन का राजा एबिल मर्दोक राजगद्दी पर विराजमान हुआ,
हम्म राजगद्दी पे विराजमान हुआ,
उसी के बारहवें महीने के
उसी के बारहवें महीने के पच्चीसवें दिन को, मैं यहां पे आपको रोकना चाहूंगा, सैंतीसवें वर्ष के बारहवें महीने के पच्चीसवें दिन को, आगे पढ़ दीजिए,
पच्चीसवें दिन को जी जी उसने यहूदा के राजा योयाकीन को बंदीगृह से बड़ा पद दिया।
बंदी गृह से निकालकर बड़ा पद दिया।
जी
यहां पे हम पढ़ने हमको पढ़ने को मिलता है यिर्मयाह की पुस्तक बावनवां अध्याय उसकी इकतीसवीं आयत कहती है कि योयाकीम की बंधुआई के सैंतीसवें वर्ष, जो योयाकीम है उसके सैंतीसवें वर्ष के बारहवें महीने के पच्चीसवें दिन को यहूदा के राजा ने उसको बंदीगृह से निकालकर एक बड़ा पद दे दिया।
जी हम्म हाँ जी हाँ बिल्कुल
दोबारा रिपीट करूंगा, सैंतीसवें वर्ष के बारहवें महीने के पच्चीसवें दिन को।
जी।
ठीक है, अब वापस आएंगे हम दूसरा इतिहास।
एक बड़ा उद्देश्य है ये बार बार दोहराने का, ताकि हम इस बात से जो गलतफहमियां हैं वो निकाल सकें।
जी जी दूसरा राजा उसका पच्चीसवां अध्याय उसकी सत्ताईसवीं आयत।
जी पुराने नियम में चार सौ पिचासी नंबर के पेज पर ये वचन है जो मैं पढ़ रहा हूँ। दूसरा राजा उसका पच्चीसवां अध्याय और सत्ताईस पद लिखा है, फिर यहूदा के राजा,
जी। फिर यहूदा के राजा, एग्जैक्टली आपको वही पढ़ने को मिलेगा जो हमने अभी यिर्मयाह की पुस्तक में पढ़ा, सेम एग्जैक्टली वही पढ़ने को मिलेगा सिवाय एक चीज को छोड़ के।
जी बिल्कुल सही है,
जी
योयाकीन की कैद के सैंतीसवें वर्ष में, अर्थात जिस वर्ष बेबीलोन का राजा एविलमर्दोक राजगद्दी पर विराजमान हुआ, उसी के बारहवें महीने के सत्ताईसवें दिन, हाँ
हम्म जी हम्म जी महीने के सत्ताईसवें दिन को यहूदा के राजा यहोयाकीम को बंदी गृह से निकालकर बड़ा पद दिया।
जी
यिर्मयाह में हमने पढ़ा
जी
सैंतीसवें वर्ष के बारहवें महीने के पच्चीसवें दिन को।
ओके।
दूसरे राजा में हम पढ़ रहे हैं सैंतीसवें वर्ष के बारहवें महीने के सत्ताईस दिन को।
जी।
तो मुस्लिम इसको कहते हैं कि ये कॉन्ट्राडिक्शन है और देखने में लग भी रहा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं खुदा के लोगों कि Bible के अंदर कोई भी कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है, ये भी कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है।
ओके। जी।
हम इसको समझेंगे कैसे?
साबित कीजिए, जैसे कि आपने पुराने वीडियोस में साबित किया, उन्हें गलत साबित किया, इसे भी साबित कीजिए।
जी जी बिल्कुल जी। इसमें लिखा है पच्चीसवें दिन और सत्ताईसवें दिन, दो दिन का फर्क है।
जी हाँ, दो दिन का फर्क है।
एग्जाम्पल के तौर से मैं एक एग्जाम्पल लेके, एक उदाहरण लेकर के मैं इसको समझाना चाहूंगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैं राहुल जेल में बंद हूं, जेल में बंद हूं। फ्राइडे को मेरे लॉयर कोर्ट में जाते हैं और मेरी जमानत लेते हैं, ठीक है, और कोर्ट के स्टैम्प, कोर्ट की स्टैम्प पेपर पे लग गई, मेरे जमानत पेपर पे लग गई फ्राइडे की, ठीक है, लेकिन सैटरडे संडे छुट्टी होने की वजह से मुझे जेल में रहना पड़ेगा।
ठीक है। हम्म, ठीक है।
तो मैं जेल से बाहर कब आऊंगा?
मंडे को।
मंडे को, एग्जैक्टली।
जी।
तो मेरी जमानत जो हुई, मैं जेल से बाहर निकला, वो मैं फ्राइडे को निकला या मंडे को निकला?
जेल से बाहर मंडे को निकले।
मंडे को निकला, लेकिन डॉक्यूमेंटेड क्या है?
जी। फ्राइडे।
फ्राइडे।
जी।
तो दोनों बात सही है, जो दूसरे राजा में लिखा है वो भी सही है और जो यिर्मयाह में लिखा है वो भी सही है।
जी, अगर हम शब्दों के हिसाब से ये तो हम आइडिया ले रहे हैं कि भाई ऐसा हुआ है, लेकिन एग्जैक्टली अगर हम शब्दों को देखें तो ये एग्जैक्टली डेट क्यों मैच नहीं कर रही है?
जी जी हम्म हम्म मैं वही बता रहा हूं आपको। अगर इसके कॉन्टेक्स्ट में अगर हम जाएंगे तो उसके कॉन्टेक्स्ट में हमें पढ़ने को मिलता है कि यहूदा का राजा, उसने यहोयाकीम को रिलीज तो कर दिया, लेकिन रिलीज करने के बाद में उसको वक्त लगा बाहर निकलने में।
जी। जी। हाँ, सही कहा, सही कहा। ये ये लाजमी है और ऐसा ही होता है।
जी जी जी
और आज के दिन तक भी हम देखते हैं हमारे शहरों में भी बहुत सारे जगहों पर जब ऐसा होता है तो exactly date of announcement and date of release are different, हमेशा होती है।
जी अलग होती है। मैं एग्जाम्पल के तौर पे बताना चाहता हूं, दिल्ली में मैंने किसी भाई की जमानत दी थी, वो ट्रैक डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा था, उसको पुलिस पकड़ करके ले गई।
ओके,
मैंने उस भाई की जमानत दी, सुबह दस बजे हम कोर्ट पहुंच गए, ग्यारह बजे पेपर जारी हो गया और स्टैंप लग गई कि भाई इसको रिलीज कर दिया जाए।
ठीक है।
तो रिलीज करने में कितना टाइम लगता है, जेल से बाहर आने में कितना टाइम लगता है?
जी। हाँ, हार्डली एक घंटा दो घंटा।
हार्डली एक घंटा दो घंटा, पेपर आएंगे रिलीज हो जाएगा।
जी, रिलीज हो जाएगा।
लेकिन वो रात को जाकर के रिलीज हुआ, रात के दस बजे। भैया ऐसा क्यों?
प्रॉब्ली कोई अधिकारी नहीं होगा या कोई और कोई प्रॉब्लम रही होगी या
अधिकारी नहीं होगा, कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी, डॉक्यूमेंटेड होगा। आज तो हम हाईली टेक्नोलॉजी के साथ में रहते हैं, यहां से कोर्ट का फरमान जारी हुआ, अपनी गाड़ी में बैठे तुरंत हम पहुंच गए, लेकिन उस टाइम पे ऐसा नहीं होता था।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक है।
उस टाइम पे रथों से जाते थे, घोड़ों से जाते थे।
और फिर भी महल की भी बात अगर मैं बात करूं, अगर हम आगरा के महल को भी देख लेते हैं, वो इतना बड़ा है कि पैदल चलते चलते आदमी थक जाता है।
एग्जैक्टली जी, एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
जी
तो उस टाइम पे सुविधा नहीं थी, तो यहां से फरमान जारी हुआ। फरमान जारी होने के बाद उसको लागू में लाने के लिए सिर्फ दो दिन ही तो लगे हैं।
ये जी हाँ बिल्कुल सही है।
आज टेक्नोलॉजी के अंदर होते हुए भी हमको सुबह से शाम लग जाती है जमानत करने में। ये हम बात कर रहे हैं हजारों साल पहले की, तो तब कितना टाइम लगता होगा।
वेल, इसमें एक बात सही है, अगर देखिए अगर एक ही महल में हो तो मानते हैं कि एक दो घंटे चार घंटे लग सकते हैं, लेकिन ऐसे समय में हम देखते हैं जब राजाओं की बात है तो राजा कहीं और रहते हैं, किसी और नगर किसी और शहर की भी बात हो सकती है।
जी। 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 जी।
एक और चीज़ यहाँ पर एक और देखने को मिलता है, यदि किसी को बुलाया जाता था तो उसे ऐसे ही नहीं उठाया जाता था।
जी। जी जी।
जेल में रहता वह व्यक्ति, वो उसकी हालत सही नहीं है, वो नहाया धोया नहीं है, उसकी दाढ़ी बड़ी हुई है, उसकी शक्ल खराब हो रही है, उसके पास कपड़े नहीं है, उसके लाभ के कपड़े तैयार हो रहे हैं, उसकी तैयारी हो रही है, तभी जाकर उसे वो पद दिया जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी जी। एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
पर exactly the same word, you right here, ये मिसअंडरस्टैंडिंग करने वाली बातें हैं और इन्हीं बातों को समझना जरूरी है।
जी जी। लेकिन अभी तक मैंने अजम्पशन पे बताया है, मैंने खुदा के कलाम से नहीं बताया, लेकिन मैं चाहता हूं ये खुदा का कलाम साबित करे।
जी जी ओ जी।
अभी तक हम अंदाजा लगा रहे हैं कि ऐसा हुआ होगा, लेकिन हम खुदा के कलाम से भी देखेंगे।
जी। जी।
ठीक है, जरा यिर्मयाह की किताब उसका बावन अध्याय उसकी इकतीसवीं आयत को पढ़ दीजिए।
फिर से ओके, फिर से हम वही आयत पढ़ रहे हैं।
जी।
लिखा है, फिर यहूदा के राजा योयाकीम की बंधुआई के
फिर यहूदा के राजा योयाकीम की बंधुआई के सैंतीसवें वर्ष में, बस इतना छोड़ दीजिए।
जी जी
ठीक है, इसी को हम यहां पे दूसरे राजा में पढ़ेंगे। जी जी जी।
फिर से वही पद जो हम पढ़ रहे थे, यहाँ लिखा है सत्ताईस पद में, फिर यहूदा के राजा योयाकीन की कैद के
फिर यहूदा के राजा योयाकीम की कैद के सैंतीसवें वर्ष में।
सैंतीसवें वर्ष का। जी
कुछ डिफरेंस मिला पास्टर जी आपको?
I am sorry, माफ कीजिए मुझे।
मैं आपको एक डिफरेंस बताता हूं, मैं आप लोगों को भी एक डिफरेंस बताता हूं।
जी प्लीज।
हम एक काम करेंगे, अब मैच करके हम लोग पढ़ते हैं।
जी
ठीक है, मैंने एक पेपर यहां खोल लिया, एक पेपर यहां खोल लिया।
ठीक है
इसको मैं इसको फोल्ड करता हूं, यहां पर फोल्ड करके अब वर्ड से वर्ड मिला करके देखते हैं हम लोग।
ठीक है ठीक है।
ठीक है जी, पढ़िए। फिर फिर यहूदा यहूदा के के राजा राजा यहोयाकीम यहोयाकीम की की बंधुआई, और यहां पे लिखा है कैद।
फिर जी यहूदा के राजा की कैद। जी
तो ये रेफरेंस कह रहा है, पच्चीसवां रेफरेंस कह रहा है कैद से बाहर नहीं निकला।
ओके।
पच्चीसवीं तारीख को वो कैद से बाहर नहीं निकला, लेकिन सत्ताईसवीं तारीख को वो कैद से निकला।
हम्म ओके
ये खुदा के कलाम ने साबित कर दिया,
जी बिल्कुल। <laughs> प्रेज़ the Lord.
ये खुदा के कलाम ने साबित कर दिया। अभी हम अजम्पशन कर रहे थे, अभी हम कह रहे थे ऐसा हुआ होगा, लेकिन यहां पर हमें खुदा का कलाम भी सपोर्ट कर रहा है।
हाँ ओके हाँ
जो यर, जो दूसरा राजा कह रहा है जिसमें सत्ताईसवीं डेट है, उसमें लिखा है कैद से बाहर निकला, लेकिन अगर हम यहां पढ़ेंगे तो इसमें कैद नहीं लिखा हुआ, इसमें बंधुआई लिखा है, यानी कि फरमान जारी हुआ।
हाँ, इसमें बदवाई लिखा है। जी जी हम्म क्या बात है, क्या बात है।
That's it.
और ये सैंतीसवें वर्ष क्या था, बहुत ही क्लियर है मेरे प्रियो। ऐसी बातें समझना बहुत ज़रूरी है। लोग उलझाएंगे, केवल मुस्लिम लोग ही नहीं, यहाँ तक कि कई बार आपको दूसरे शब्दों में, किसी और बातों में, किसी और आयत में हो सकता है ऐसी कलीसियाएं भी हों, जैसे कि मॉर्मन्स हैं, चर्च ऑफ almighty God हैं, J W dot O R G या ये जहोवा विटनेस वाले हैं, ओनली jesus है, और कई सारी और कलीसियाएं भी अब आ गई हैं जो आपको भरमाने के लिए आपके द्वार पर ही खड़ी हैं।
Ji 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 जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
और ये खासतौर से उनको पकड़ते हैं जो वचन में पक्के हो।
जो वचन में जी
जैसा कि आपने कहा था कि ऐसे लोग आकर सभाओं में बैठ जाते हैं, पास्टर्स को बीच प्रचार में रोक देते हैं, उन्हें वहीं तो डिस्टर्ब करते हैं, वहीं पर उनके सामने सवाल खड़े कर देते हैं।
जी बिल्कुल जी जी
अब जब जवाब न देने पर बोलते कि देखो आप इन लोगों को कुछ नहीं आता, आप क्या सीखते हो, आओ हम आपको Quran सिखाते हैं।
जी जी
मेरे प्रियो, ऐसा ना होने दीजिए।
जी
हो सकता है प्रभु के सेवक में शायद वो जानकारी ना रखी हो, लेकिन प्रभु का सेवक ही है वो, वो प्रभु नहीं है।
जी
आपको और मुझे, हम सबको एक ही जिम्मेदारी दी गई है।
एग्जैक्टली
अगर प्रभु के सेवक को जानकारी है या आपको जानकारी है, बराबर तो एक ही बात है, क्योंकि हम सभी एक ही देह के अंग हैं।
जी जी
और जब हम हैं तो तैयार हो जाइए।
जी।
हालेलुया।
मैं एक चीज बताना चाहता हूं, जब ऐसे लोग चर्चेस में आते हैं तो वो खड़े होकर के पास्टर को लज्जित करते हैं, लज्जित करते हैं और कहते हैं तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं, हा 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 हा, तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं।
जी हाँ, लज्जित करते हैं, सही कहा। हाँ
खुदा के लोगों, मैं आपको बताना चाहता हूं, जब ऐसे लोग आपकी कलीसिया में आकर के आपके पासबान को, आपके पास्टर को आकर के लज्जित करें, तो ध्यान रखें आप उन बातों से अपने पासबान को लज्जित ना करें, ये बोल करके कि आपको कुछ नहीं आता।
बिल्कुल सही जी।
ऐसा ना करें। वो भी खुदा के खादिम है, हो सकता है उन्होंने उस चीज पर ध्यान नहीं दिया हो, उनसे छूट गया हो, हो सकता है हम सब इंसान हैं।
और ये क्या जरूरी है कि मैं सब बात जानता हूं?
एग्जैक्टली, मैं भी सब कुछ नहीं जानता।
जी, क्योंकि जो चीजें मैं जानता हूं वो आप नहीं जानते, जो आप जानते हो मैं नहीं जानता, और इसीलिए तो हम सेवक हैं, हम प्रभु नहीं हैं, हम परिपक्व नहीं हैं।
एग्जैक्टली जी बिल्कुल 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 जी
और अगर ऐसा है तो मैं वचन की रीति पर ही आपको कह देता हूं, ऐसे लोगों को तुरंत बाहर निकाल दीजिए, क्योंकि वो जो प्रभु का सेवक आपके सामने प्रभु का वचन लेकर आता है, वो आपके लिए घुटने टेक कर प्रार्थना करता है, वो आपकी आत्माओं के लिए प्रार्थना करता है।
जी बिल्कुल
उसके साथ खड़े हो जाइए, विरोध में नहीं मेरे प्रियो, क्योंकि इसी बात के लिए बुलाया है प्रभु ने आपको।
जी बिल्कुल
क्या प्रभु ने आपको नहीं कहा कि अपने अगुओं के अधीन रहिए?
जी
तो मेरे प्रियो, कोई एक नया व्यक्ति, जैसा कि पौलुस कहता है कि नए लोग, नया ही सुसमाचार, नई बातें, ऐसे कैसों को तुम स्वीकार करते हो?
हाँ जी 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 बिल्कुल जी जी
पौलुस ऐसों के लिए बहुत कुछ बोलता है, आपको और मुझे ये सब कुछ मिला है।
बिल्कुल।
प्रभु आपको बहुत आशीष करे। बहुत बहुत शुक्रिया ये reveal करने के लिए, इन बातों को क्लियर करने के लिए, क्योंकि ये समय है।
Thank you, thank you pastor ji.
लिखा है अंत के दिनों में भेड़ के खाल में भेड़िया आएंगे भरमाने के लिए, और वो आज आपको और आपको यही कहते हैं।
भेड़िया आएंगे।
मेरे पुराने एक वीडियो में मैंने कुछ लोगों को जो पास्टर्स के लिए और चर्च के लिए, यहाँ तक कि पौलुस के लिए भी बुरा भला बोलते हैं, कहते हैं कि पौलुस की बात सुने या हम परमेश्वर की बात सुने।
हम्म। जी जी जी। ये यीशु मसीह की बात सुने।
यहां तो यीशु ने कहा है या पौलुस ने कहा है।
जी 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 जी
पौलुस भी मनुष्य ही था, सच है, पौलुस भी मनुष्य था, आप भी मनुष्य हैं और प्रभु यीशु मसीह भी मनुष्य का पुत्र कहलाया।
जी जी जी।
अब अगर हैं तो हम पवित्र आत्मा के द्वारा हैं, लेकिन ये कौन है कि एक नया व्यक्ति आकर चर्च ही के विरुद्ध, कलीसिया के विरुद्ध, प्रभु के सेवकों के विरुद्ध बोलता है? जवाब आप देंगे, क्योंकि आपकी भी जिम्मेदारी है।
बिल्कुल। और ये हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम खुदा के कलाम में खोजें, उसको ढूंढें।
प्रभु आपको जी
हम सबकी जिम्मेदारी है।
आमीन। सत्य को जानोगे,
सत्य तुम्हें आजाद करेगा।
आमीन, हालेलुया। प्रभु आपके साथ हो मेरे प्रियो, संगति करते जाइए Visionary Radio टीवी पर। हम बात करेंगे परमेश्वर के वचन की गहराई से और विजय प्राप्त करेंगे, लड़ेंगे और विजय प्राप्त करेंगे, क्योंकि अंत निकट है, उससे पहले तैयार हो जाइए। प्रभु आपके साथ हो। यदि आपके मन में बोझ है Visionary Radio टीवी की सेवकाई के लिए, अपने हाथ को बढ़ाकर अपने दान दशमांश से ऑफरिंग साथ भेजिए, ताकि हम नए प्रोग्राम्स जो शुरुआत कर रहे हैं, एक नया ओ टी टी प्लेटफॉर्म जहां पर केवल और केवल मसीह प्रोग्राम्स होंगे, मसीह फिल्में होंगी और मसीह सीरियल्स होंगे, जिसमें खुद ऐसे परिवार होंगे जो कि परमेश्वर के वचन की मनादी करते हैं, वचन से सीखते हैं। ऐसे प्रोग्राम्स की हमें सख्त ज़रूरत है ताकि भरमाए ना जाएं। परिवार में बच्चों के लिए भी इंटरेस्ट के कुछ प्रोग्राम्स होने चाहिए मेरे प्रियो, और इन सब के लिए हम सबको मेहनत करनी होगी। ये जिम्मेदारी मैंने उठाई है, आओ मिलकर करते हैं काम। इसीलिए तो हम मसीह में एक देह हैं।
आमीन।
हालेलुया। प्रभु आपके साथ हो। प्रार्थना जरूर कीजिए पास्टर राहुल के लिए, मेरे लिए और उन सब सब तमाम लोगों के लिए जो मेरे साथ प्रभु में सेवा में है। आमीन। प्रभु आपके साथ हो। जय मसीह की।
आमीन। जय मसीह।
परमेश्वर का वचन जीवन देने वाली रोटी है। आओ हम इस जीवन देने वाली रोटी का और मजा लें विजनरी टीवी पर।